Hello everyone, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So MP SET paper 1 के preparation के लिए 50 से भी ज़्यादा MCQs वाली सीरीज आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इन MCQs में से आपको एग्जाम में एज it is questions भी देखने को मिल सकते हैं, इसीलिए मैं आपको स्मार्ट ट्रिक्स भी बताऊंगी ताकि इस कम समय में भी आप लोगों के फटाफट से कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएं। सो स्टूडेंट्स, अगर आप चाहते हो कि एग्जामिनेशन तक इसी तरह से MCQ series को मैं कंटिन्यू रखूं तो आप मुझे कॉमेंट करके जरूर बताइएगा।
सेशन पर आगे जाने से पहले आपको बता दूं कि मध्य प्रदेश सेट पेपर 1 के स्मार्ट प्रिपरेशन के लिए फुल सिलेबस टेस्ट सीरीज हमने लॉन्च की है, जिसमें पेपर 1 के टोटल 10 यूनिट के 40 से भी ज्यादा टेस्ट हम आपको प्रोवाइड कराते हैं। सो ये टेस्ट आपको इंग्लिश एंड हिंदी दोनों ही लैंग्वेजेस में अवेलेबल है। इसके साथ ही आपको शॉर्ट नोट्स भी मिलेंगे जो कि एग्जाम में आपको बहुत ही ज्यादा मदद करते हैं। ये 40 मॉक टेस्ट अगर आप लोग अटेम्प्ट कर लेते हो एग्जामिनेशन से पहले तो आप लोगों को बहुत ईजी हो जाएगा एग्जाम में अच्छा स्कोर करने में, एंड यही में से आपको एज it is questions देखने को मिल सकते हैं। इस टेस्ट सीरीज में मैं आपको 100% गारंटी ये भी देती हूँ कि इसके अलावा आपको एग्जाम में कुछ भी कहीं से भी और देखने को नहीं मिलेगा। एग्जाम का क्या पैटर्न है, क्या डिफिकल्टी लेवल है, उन सभी चीजों को ध्यान में रखते हुए ये टेस्ट सीरीज हमने लॉन्च की है, जिसको ज्वाइन करने के लिए आपको इन व्हाट्सएप नंबर्स पर कांटेक्ट करना है एंड इसके लिए आपको सिर्फ एक ही बार फीस पे करनी है, वो भी सिर्फ 999। इसके अलावा फ्री वीडियोस के लिए आप लोग ग्लोबल ऑनलाइन ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हो। ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ऐप डाउनलोड करने के बाद स्टोर सेक्शन पे जाकर आपको सर्च बार में लिखना है MP set. आपके सामने कंप्लीट कोर्स का ओवरव्यू आ जाएगा। आप इस पे जैसे ही क्लिक करते हो कंटेंट सेक्शन पर, आप यहाँ पर देख सकते हो यूनिट वाइज फोल्डर्स आपके सामने है, जिसमें कि फ्री वीडियोस भी अवेलेबल है। आपको यहाँ पर मॉक टेस्ट मिल जाएंगे इंग्लिश में और हिंदी में। एंड इसके अलावा बहुत सारे स्टूडेंट्स यूनिट वाइज और टॉपिक वाइज मेरे सेशंस की डिमांड कर रहे थे, तो उन सभी के लिए सेपरेट सेशंस भी मैं लेकर आई हूँ। तो आप आज ही इनको व्हाट्सएप नंबर्स पर कांटेक्ट करके ज्वाइन जरूर कर सकते हो। सो पेपर 1 preparation के साथ पेपर 2 पर भी आपको ध्यान देना बहुत जरूरी है, जिसके प्रिपरेशन के लिए स्टडी मटेरियल हम लेकर आए हैं, जो कि एग्जाम के पैटर्न और डिफिकल्टी लेवल को ध्यान में रखते हुए ही बनाया गया है। स्टडी मटेरियल में आपको पेपर 2 के full syllabus notes and MCQs हम देते हैं, जिसमें कि आपको previous year questions, most expected और मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चंस की सीरीज मिल जाएगी एंड इसमें से आपको एज it is questions देखने को मिलेंगे। तो आप सभी स्टूडेंट्स स्क्रीन पर अपने सब्जेक्ट को चेक कीजिए एंड इन नंबर्स पर कॉन्टैक्ट करके आप इसको ज्वाइन कर सकते हो। इसके लिए फ्लैट 20% ऑफ मैं आज आपके लिए लेकर आई हूँ, यानी कि सिर्फ 1280 रुपीज में आप स्टडी मटेरियल का बेनिफिट उठा सकते हो। एंड मैं आपको 100% श्योरिटी देती हूँ कि ये आपको इस शॉर्ट पीरियड में भी बहुत हेल्प करेंगे एग्जाम क्वालिफाई करने में।
बढ़ते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की ओर, जिसमें पूछा गया है irritation in eyes is caused by the pollutant, यानी कि आंखों में जो जलन होती है वो कौन से प्रदूषक की वजह से होती है। सो करेक्ट आंसर है सल्फर।
Next question is, which of the following types of natural hazards have the highest potential to cause damage to humans? So निम्नलिखित में से कौन सा वो प्राकृतिक ऐसा खतरा है जो कि मनुष्यों को सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचा सकता है? सो करेक्ट आंसर है यहाँ पे ड्रॉट्स एंड फ्लड्स, यानी कि सूखा और बाढ़। Then we have next question, which of the following sequences represents the most logical sequence in doing research? So research करते समय हमें एक सीक्वेंस को, एक स्टेप को, कुछ स्टेप्स को फॉलो करना होता है, तो कौन सा वो करेक्ट ऑप्शन है? सो देखो, सबसे पहले हम लोगों के पास, हम लोगों को आइडेंटिफाई करना है और डिफाइन करना है किसको, रिसर्च प्रॉब्लम को। उसके बाद हम हाइपोथेसिस को फॉर्मुलेट करते हैं, यानी कि परिकल्पना करना शुरू कर देते हैं। उसके बाद हम उस परिकल्पना को चेक करते हैं कि क्या वो सही है या गलत है, एंड then सबसे लास्ट में हमारे पास रिजल्ट्स आते हैं। तो correct answer here is option number 1। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर साल एग्जाम में आएगा। तो इसमें सबसे पहले ये याद रखिए कि रिसर्च प्रॉब्लम हमेशा पहला स्टेप होता है एंड रिजल्ट की रिपोर्ट बनाना लास्ट स्टेप होता है। Next question is, the smog in cities in India mainly consist of. Bharat के शहरों में जो स्मॉग होता है उसमें कौन कौन सी चीजें होती हैं? सो उसमें होते हैं oxides of nitrogen and unburnt hydrocarbons. Next question is, plant suitable for biomonitoring of sulphur dioxide pollution is. So sulphur dioxide प्रदूषण की जैव निगरानी के लिए कौन से पौधे की सबसे ज्यादा जरूरत होती है? तो इसका करेक्ट आंसर है व्हाइट पाइन, यानी कि सफेद चीड़ का पेड़। Then we have moss and lichens, यानी कि काई और लाइकेन जिसको हम लोग बोल सकते हैं। सो ये कुछ ऐसे प्लांट्स हैं जो कि बायो मॉनिटरिंग अगर हमें करनी है सल्फर डाइऑक्साइड पॉल्यूशन की तो उसमें बहुत ही ज्यादा मदद करते हैं। ये क्वेश्चन ऐसा है कि पिछली बार एग्जाम में थोड़ा घुमा के पूछा गया था, ये वाला क्वेश्चन का पार्ट था एंड ये ऑप्शंस का पार्ट था, तो आप लोगों को क्वेश्चंस को भी अच्छे से पढ़कर जाना है, ठीक है। Next question is plagiarism in researches. इसको आप लोग प्लेजरिज्म भी बोल सकते हो, प्लेगरिज्म भी बोल सकते हो, ठीक है। इसको कि शोध की चोरी बोला जाता है। सो रिसर्च में इसको क्यों यूज किया जाता है, क्या ये होता है? तो ये होता है किसी पर्टिकुलर पर्सन की इंफॉर्मेशन को कॉपी करना एंड उसको यूज कर लेना। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप लोग मान लीजिए कि हमारी जो ग्लोबल ऑनलाइन के नोट्स अगर आप ले रहे हो एंड उन नोट्स को आप लोग अपना नाम ऐड करके, अपनी कंपनी का लोगो ऐड करके आगे कहीं सेल कर रहे हो, किसी स्टूडेंट को बेच रहे हो, चाहे हार्ड कॉपी में चाहे सॉफ्ट कॉपी में, तो आप लोग क्या कर रहे हो, प्लेजरिज्म कर रहे हो। यानी कि आपने क्या किया, हमारे कंटेंट को कॉपी किया और अपना नाम देकर उसको आप आगे सेल कर रहे हो, तो इसकी एक बहुत बड़ी सजा भी हो सकती है। तो रिसर्च के दौरान आपको ये चीजें याद रखनी चाहिए। अगला क्वेश्चन है मैच the following से related, ozone hole, green house effect, natural hazard and sustainable development goals. So sustainable development goals आप लोगों को जरूर पढ़कर जाना है, बहुत इंपॉर्टेंट ये चीज है। तो ओजोन होल जो है that is directly related to UV radiations. Then we have green ग्रीन हाउस इफेक्ट, सो ये मीथेन से कनेक्ट होता है। नेचुरल हजार्ड जो है सुनामी है, ठीक है, आप लोगों ने सुनामी सुना होगा, ये नेचुरल हजार्ड है, इसकी मदद से आप इजीली करेक्ट आंसर को आइडेंटिफाई कर सकते थे। Then we have sustainable development goal जो कि इको सेंट्रिज्म होता है। अगला क्वेश्चन असर्शन रीजन बेस्ड है, जो कि एक कॉमन पैटर्न है, एनटीए के एग्जाम्स में बहुत बार पूछा जाता है। Climate change is going to increase social tension in India. तो क्लाइमेट चेंज से क्या होता है, सोशल जो क्लाइमेट चेंज हो रहा है उससे सामाजिक तनाव बढ़ने के बहुत ज़्यादा चांसेस है इंडिया में। इसका कारण ये बताया गया है कि जो फ्रीक्वेंसी और इंटेंसिटी है, यानी कि उसकी आवृत्ति और तीव्रता जो है वेदर चेंज की, will have serious consequences. ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर 1 कि दोनों ही स्टेटमेंट सही बोल रही है एंड इस वाली स्टेटमेंट का कारण ये हो सकता है। अगला क्वेश्चन है the biggest hindrance in using biomass as a major energy source is. तो large amount of land required to grow energy crops जो है इसका एक मेजर रीजन हो सकता है। Next question is climate change is going to increase social tension in India, ये हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है। नेक्स्ट है match list 1 and list 2 and identify the correct code. ठीक है, सो यहाँ पे world health day, population day, ozone day and AIDS day. So आप लोगों को स्टूडेंट्स मैं बता दूं कि करंट अफेयर से रिलेटेड ऐसे क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं। जैसे कि अगर हम यहाँ पे बात करें वर्ल्ड हेल्थ डे जो है वो 7 अप्रैल को मनाया जाता है। सो आप लोगों के एग्जाम में ऐसे पूछा जा सकता है कि वर्ल्ड हेल्थ डे की 2023 की थीम क्या थी, 2022 की थीम क्या थी एंड कौन सी कंट्री में इसको सेलिब्रेट किया गया, कौन इंडिया में अगर ये सिर्फ मनाया जाता है तो कौन से स्टेट ने या फिर कौन सी सिटी ने इस बार इसको होस्ट किया। तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, स्पेशली ये डेज और उनकी जो थीम होती है। तो इस चीज़ को आप लोग नोट कर लीजिए एंड आप लोग बिल्कुल भी परेशान मत होइएगा इन चीज़ों के लिए। हम लोग जल्दी ही आपके लिए करंट अफेयर की लेक्चर सीरीज शुरू करने वाले हैं जो कि डेफिनेटली आप लोगों को मदद करेगी। Okay,
Given below is a proposition जिसमें कि पूछा गया है Mahatma Gandhi is called the father of nation, यानी कि महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता कहा जाता है। इसमें हमें बताना है कि क्लासिकल कैटेगोरिकल प्रोपोजिशन कौन सा यूज किया गया है। Options are universal affirmative and particular affirmative. So universal, यहाँ पे यूनिवर्स आ गया, इसका मतलब है कि हम सबके बारे में बात कर रहे हैं, यानी कि we are talking about all. Next is particular. Particular मतलब हम सबके बारे में बात नहीं कर रहे, हम कुछ लोगों या कुछ चीजों के बारे में बात कर रहे हैं। That means we are talking about some percentage, some part of that statement, right. So यहाँ पे बोला गया है महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता कहा जाता है। ये स्टेटमेंट सब लोगों ने सुनी होगी, ये स्टेटमेंट सब लोग मानते हैं। सो इस वजह से करेक्ट आंसर क्या होगा, यूनिवर्सल अफर्मेटिव।
ओके, जहां पे पूरी स्टेटमेंट ट्रू है एंड हम लोग बिल्कुल श्योर है उस स्टेटमेंट को लेकर के, तो वहां पे हमेशा यूनिवर्सल अफर्मेटिव टर्म आप लोगों ने सेलेक्ट करनी है। अगला क्वेश्चन है, which of the following pramanas are accepted by Vaisheshika philosophy, यानी कि वैशेषिक दर्शन के द्वारा कौन से प्रमाण को स्वीकार किया जाता है। ऑप्शंस है प्रत्यक्ष, अनुमना, शब्द, उपमना, अर्थपति या फिर अनुपलब्धि। सो इस क्वेश्चन में स्टूडेंट्स मैं आप लोगों को बता दूं कि सबसे पहले वैशेषिक दर्शन क्या होता है। आप लोगों ने इंडियन फिलोसफी जरूर सुनी होगी। इंडियन फिलोसफी के अंदर हमारे पास 6 स्कूल्स होते हैं। 6 स्कूल्स में से किसी एक स्कूल का नाम है वैशेषिक फिलोसफी, ठीक है, एक स्कूल का नाम है वैशेषिक फिलोसफी एंड बाकी के जो 5 स्कूल्स हैं उनके नाम क्या है, ये आप मुझे होमवर्क क्वेश्चन है, इसका आंसर मुझे कमेंट करके जरूर बताइए। 100% ये क्वेश्चन एग्जाम में आएगा, तो स्टूडेंट्स अगर आप चाहते हो इस क्वेश्चन को करेक्ट करना, गूगल पे चेक कीजिए एंड मुझे कमेंट कीजिए ताकि बाकी स्टूडेंट्स भी इसका बेनिफिट उठा सके। ओके, सो वैशेषिक फिलोसफी एक स्कूल है एंड इसके अंदर दो प्रमाण को यूज किया जाता है। पहला है प्रत्यक्ष। प्रत्यक्ष का मतलब होता है जो चीज हमारे सामने होती है, जिस चीज को हमने अपनी आंखों के सामने देखा है। दूसरा होता है अनुमान लगाना, यानी कि गेस करना। तो करेक्ट आंसर है both A and B, that is option number 1। इसी के साथ बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, जिसमें पूछा गया है given below are two propositions, all philosophers are fallible and Socrates is not fallible. तो दो स्टेटमेंट्स गिवन है, आपको बताना है। अब देखो यहाँ पे स्टूडेंट्स, पहले मैं आपको ट्रिक बता देती हूँ। स्टूडेंट्स इसका मीनिंग समझने में कंफ्यूज हो जाते हैं कि अच्छा फिलोसोफर्स तो समझ आ गया, ये फॉलेबल का क्या मतलब होता है, सॉक्रेट्स का क्या मतलब होता है। मे बी आप में से बहुत से लोग ऐसे होंगे जिनको नहीं मतलब इसका पता होगा, ठीक है। सो आप लोगों को लॉजिकल रीजनिंग की एक ट्रिक मैं ये बताती हूँ कि आपको यहाँ पे वर्ड्स के मीनिंग पर फोकस नहीं करना है, जो प्रोपोजिशंस गिवन होती हैं उसके वर्ड्स के मीनिंग पर फोकस नहीं करना है, आपको डायरेक्टली ये देखना है कि क्वेश्चन में क्या पूछा है। क्वेश्चन में पूछा है क्लासिकल स्क्वायर ऑफ ऑपोजिशन के अकॉर्डिंग इसमें से कौन सी स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है। सो इस क्वेश्चन के लिए भी आप लोगों को क्लासिकल स्क्वायर ऑफ ऑपोजिशन का नॉलेज होना जरूरी है, ठीक है। सो सबसे पहले आपको ये बता दूं कि इसमें चार तरह की चीजें होती है, A, E, I and O. Okay, so A का मतलब होता है हमारे पास all, then we have E, E का मतलब होता है नो, आई का मतलब होता है सम एंड ओ का मतलब होता है सम not. And question में क्या गिवन है, क्वेश्चन में गिवन है ऑल फिलोसोफर्स, यानी कि स्टेटमेंट में we are talking about A. Socrates is not fallible, यानी कि here we are talking about O. यहाँ पे सम नहीं लिखा है बट not अगर बीच में होगा तो इसका मतलब है कि सम शुरू में जरूर है, ठीक है। सो इसका मतलब है ए एंड ओ स्टेटमेंट की यहाँ पे हम बात कर रहे हैं, ठीक है।
सो इसमें बताना है कि कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। ये दोनों स्टेटमेंट्स अगर एक जगह पे आ जाए, इसका मतलब है कि इन दोनों के बीच में कुछ ना कुछ रिलेशनशिप है। एंड ए और ओ के बीच में कौन सा रिलेशनशिप होता है? कॉन्ट्राडिक्टरी का रिलेशनशिप होता है। इस पे एक डिटेल्ड वीडियो मैंने ऑलरेडी बनाई हुई है, अगर आपने वो अभी तक नहीं देखी है मुझे कमेंट कीजिए, मैं डेफिनेटली आपके साथ लिंक शेयर कर दूंगी। Next question is which of the following are accepted in Buddhism. So Buddhism में कौन कौन सी चीजों को एक्सेप्ट किया जाता है? फर्स्ट is अध्यास, अपोहा, अभवा जिसको कि अभाव बोला जाता है यानी कि किसी चीज की कमी। नेक्स्ट is अर्थपति यानी कि किसी अर्थ की उत्पत्ति, यानी कि किसी वर्ड के मीनिंग को हम यहाँ पे फाइंड आउट करते हैं। प्रत्यक्ष जो चीज हमारे सामने है, शब्द मतलब कोई वर्ड। सो बुद्धिज्म में कौन सी चीज को एक्सेप्ट किया गया था? Correct answer here is B and E only. Direct questions हैं। अगर आप लोगों ने एक लिस्ट बना दी है कि बुद्धिज्म में किसको एक्सेप्ट किया जाता है, उपन्याय में किस चीज को एक्सेप्ट किया जाता है, तो ये क्वेश्चन 2 सेकंड में आप सॉल्व कर सकते थे। सो यहाँ पे अपोहा एंड प्रत्यक्ष, ये दोनों चीजों के बारे में बात की गई है। सो अपोहा क्या होता है? Apoha refers to Buddhist exclusion theory, ठीक है। सो ये उनकी एक्सक्लूजन थ्योरी का ही एक पार्ट है जिसमें कि it is a negative process of exclusion. So ये स्टेटमेंट भी एग्जाम में पूछी जाती है कि बुद्धिज्म के अंदर उनके नेगेटिव स्टेटमेंट ऑफ एक्सक्लूजन क्या है, तो वो है apoha. Next question is what is the nature of logical argument. एक लॉजिकल आर्ग्यूमेंट गिवन है, आपको बताना है, कोई भी लॉजिकल आर्ग्यूमेंट आप ले सकते हो, उसको बताना है कि उसका नेचर क्या हो सकता है। सो आपने अगर इसकी सिर्फ PYQs पे ओवरव्यू भी लिया होगा तो आपको पता होगा कि एक लॉजिकल आर्ग्यूमेंट के साथ हम वैलिड और इनवैलिड ये दो ही टर्म्स को जो है यूज करते हैं। अगला क्वेश्चन है which one of the following decides the figure of a categorical proposition. So categorical proposition मैंने आपको बता दिया, उसके फिगर्स को हम कैसे डिसाइड करते हैं, कौन मदद करता है, तो उसमें मदद करता है मिडल टर्म। मिडल टर्म क्या होती है? दो स्टेटमेंट्स गिवन है, suppose all dogs are animals, then we have all animals are brave. तो यहाँ पे दोनों में कॉमन स्टेटमेंट क्या है? एनिमल्स है। सो इस केस में मिडल टर्म क्या होगी? मिडल टर्म होगी एनिमल। सो हमेशा किसी भी कैटेगोरिकल प्रोपोजिशन को डिसाइड करने के लिए, उसका फिगर डिसाइड करने के लिए मिडल टर्म का एक मेजर रोल होता है। Next question is quantity and quality of a categorical proposition decide what. So quality and quantity जो होती है कैटेगोरिकल प्रोपोजिशन की, उससे हम उसके मूड तक पहुंच पाते हैं।
Then we have next question, the fallacy. Fallacies are very important for your UGC NET examination. We have different types of fallacies. All types are very important, right? So the fallacy produced in the conclusion due to the repudiation of sadhya by hetu is known as. So हेतु के द्वारा अगर साध्य के रेप्यूडिएशन यानी कि खंडन के कारण कोई फैलेसी हमारे पास आती है, फैलेसी बनती है, तो उसको क्या बोला जाता है? उसको विरुद्ध बोला जाता है। ठीक है, सो विरुद्ध को और क्या बोला जाता है? इसको कॉन्ट्राडिक्टरी मिडल भी बोला जाता है। एग्जाम में same question as it is पूछा जाएगा, लेकिन विरुद्ध की जगह ऑप्शन होगा कॉन्ट्राडिक्टरी मिडल। ओके, ये क्या होता है विरुद्ध? It is the one which disproves the very proposition which is meant to prove. एक ऐसा प्रोपोजिशन जिसको हमें प्रूव करना था लेकिन उसको हमने डिसअप्रूव कर दिया, वो हम उसके विरुद्ध चले गए। Next question is, what is the sequential order of a comprehensible sentence in Nyaya philosophy? So Nyaya philosophy में कौन सा होता है एक सीक्वेंस? तो सबसे पहले इसमें आता है हमारे पास आकांक्षा, then we have योग्यता, then we have sannidhi, then we have तात्पर्य। Okay, so correct answer is option number 2. Next question is, four propositions given है, two of them are related in such a way that they cannot be true together although they can be false. यानी कि चार में से दो स्टेटमेंट्स ऐसी हैं जो कि एक साथ ट्रू हो सकती हैं, लेकिन दोनों स्टेटमेंट्स एक साथ कभी भी फॉल्स नहीं हो सकती। सो इस क्वेश्चन के लिए आपको ऑप्शंस पढ़ने हैं, ये स्टेटमेंट्स पढ़नी है, then आपको इसके ऑप्शंस भी पढ़ने हैं, ठीक है, then फिर आप उसको कंपेयर करोगे। सो जो भी स्टेटमेंट जहां पे दोनों स्टेटमेंट्स एक साथ ट्रू हो सकती हैं लेकिन एक साथ फॉल्स नहीं हो सकती, वो स्टेटमेंट्स क्या होती है? कॉन्ट्रारीज स्टेटमेंट्स होती हैं। इस चीज को अगर आप लोगों ने नोट किया होगा, वो चीजें क्या होती है? कॉन्ट्रारी स्टेटमेंट्स होती हैं। सो कॉन्ट्रारी स्टेटमेंट हमेशा होती है A to E। ए का मतलब हो गया ऑल वाली, ई का मतलब हो गया नो वाली। सो ऑल वाली स्टेटमेंट एंड नो वाली स्टेटमेंट, इस अकॉर्डिंग करेक्ट आंसर क्या है? A and B only. इस तरह से आप इसको आंसर कर सकते हो। Next question is to inference in the past by perceiving muddy water in the pond, that is called what? So it is called Purvavat Anumana. So Purvavat Anumana is also very important. Purvavat Anumana क्या होता है? इन्फेरेंस होता है जिसमें कि we infer the unperceived effect from perceived cause.
अगला क्वेश्चन है the sequential order of syllogism in Nyaya philosophy. So Nyaya philosophy में एक हमारे पास ऑर्डर होता है जिसको कि आपको याद रखना जरूरी है। सो इसमें ऑर्डर सबसे पहले क्या आ जाएगा हमारे पास, सबसे पहले आ जाएगा प्रतिज्ञा, उसके बाद आता है हेतु, उसके बाद आता है उदाहरणा यानी कि example, then we have upnaya, then we have nigamana. Okay, निगमन जिसको बोलते हैं। तो न्याय फिलोसफी के अंदर ये आपको याद रखना है। जैसे कि मैंने आपको बताया इंडियन फिलोसफी के जो 6 स्कूल्स होते हैं उसमें से एक न्याय फिलोसफी भी है। गौतम जो है वो मेन प्रोपोनेंट है न्याय फिलोसफी के। Next question is what type of cognition is beyond the ambit of perception. So correct answer है यहाँ पे निर्विकल्प प्रत्यक्ष। अगला क्वेश्चन है in a proposition which is particular affirmative. So मैंने आप लोगों को बता दिया पर्टिकुलर अफर्मेटिव स्टेटमेंट्स क्या होती हैं। Neither the subject nor the predicate is distributed, यानी कि इसमें हम लोग ना ही सब्जेक्ट को ना ही प्रेडिकेट को डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, वितरित नहीं किया जाता। In order to authenticate the environmental values as advocated by our ancestors, a scholar cites example from Vedas. The means of knowledge used by him or her in terms of Indian logic will be called as what? So it will be called as shabd, यानी कि verbal testimony. Okay. Next question is in Indian logic. यहाँ पे देखो स्टूडेंट्स कुछ नहीं समझाने की चीज है, हिंदी इंग्लिश में आपके सामने क्वेश्चन है, एज it is definition दी गई है। अगला क्वेश्चन है in Indian logic the presence of the middle term in the minor term is called. So minor term में जो मिडल टर्म होती है, दो स्टेटमेंट्स में मैंने क्या बताया, मिडल टर्म होती है जो दोनों में कॉमन होती है, उसको क्या बोला जाता है, उसको बोला जाता है पक्षधर्मिता। ये सारे संस्कृत वर्ड्स हैं जो कि इंडियन लॉजिक कैटेगरी के अंदर काउंट किए जाते हैं। नेक्स्ट is असिद्ध is a fallacy when the middle term is. असिद्ध मतलब अनप्रूव्ड, ठीक है, अनप्रूव्ड फैलेसी जो होती है, फैलेसी तब होती है when the middle term is unproved. मैंने आप लोगों को डायरेक्टली आंसर ही बता दिया, सिद्ध मतलब प्रूव कर दिया किसी चीज को, असिद्ध मतलब unproved. Okay, next question is golden mountain is fairy because it is smoky, it is smoky, full stop. Which type of fallacy is committed by the above inference? So golden mountains यानी कि स्वर्ण पर्वत जो होते हैं वो बहुत ही ज्यादा अट्रैक्टिव भी होते हैं एंड वो फायरी भी होते हैं, ठीक है, because it is smoky, क्योंकि वहां पे धुआं भी रहता है। सो ये किसका आंसर है, ये आश्रय सिद्धि का आंसर है।
Ayurveda which deals with indigenous system of medicine could be traced to. अब आप लोगों को पता है हमारे पास चार वेद होते हैं, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद एंड अथर्ववेद। सो आयुर्वेद की बात या फिर आयुर्वेदिक जो रेमेडीज होती हैं उसकी बात कौन से वेद में की गई है ये पूछा है। सो वो बात की गई है अथर्ववेद में। All flowers are toys, some toys are trees. All flowers are toys and some toys are trees, some butterflies are trees. ठीक है, सो यहाँ पे हमें बताना है कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। सो डायरेक्टली आंसर पे जाते हैं, that is C and E only. Some toys are flowers and some trees are butterflies. ये वाले जो क्वेश्चन होते हैं स्टूडेंट्स, इसको आप लोग डायरेक्टली स्टेटमेंट लॉजिक भी लगा सकते हो, या फिर जिसमें कि आप लोगों को मैंने एक सेपरेट वीडियो में बताया है कि A plus A is equals to A होता है, यानी कि ऑल वाली स्टेटमेंट को अगर दूसरी ऑल वाली स्टेटमेंट के साथ जोड़ जाए तो आंसर में यानी कि ऑप्शन में से ऑल वाली स्टेटमेंट जरूर सेलेक्ट होती है। तो इस तरह के मैंने आपको ट्रिक्स बताए हुए हैं, ठीक है, या फिर आप लोग इसको इस तरह से वेन डायग्राम की मदद से भी कर सकते हैं। तो इसी के साथ बढ़ते हैं पहले क्वेश्चन की ओर, जिसमें पूछा गया है consider the following number series 2, 10, 30, 68 and we have to find the next number. So इस तरह के क्वेश्चंस में स्टूडेंट्स हम लोगों को पहले बेसिक रिलेशनशिप फाइंड आउट करना होता है इन गिवन वैल्यूज के साथ। सो अगर हम लोग देखें इस क्वेश्चन में तो इसका पैटर्न क्या है, अगर हम 1 रेज टू पावर 3 करते हैं उसमें प्लस 1 कर देते हैं तो हमारे पास वैल्यू आ जाती है 2, जो कि ये गिवन है। नेक्स्ट में अगर हम लोग 2 रेज टू पावर 3 करते हैं प्लस 2 करते हैं then we have value 10। Next में 3 raise to power 3 plus 3 is equals to 30। Then we have 4 raised to power 3 plus 4 is equals to 68. So ये गिवन पैटर्न को तो हमने डिसाइड कर लिया, यहाँ पे फाइंड आउट कर लिया। अब इसी पैटर्न को ध्यान में रखते हुए हम लोगों को नेक्स्ट वैल्यू मिल जाएगी जो कि है 5 raised to power 3 plus 5 is equals to 130. So correct answer यहाँ पे होगा option number 1, that is 130. तो ये अगर स्टूडेंट्स आप लोग find the next number type के जो क्वेश्चंस होते हैं नंबर सीरीज या लेटर सीरीज के, इसको आप लोग PYQs को अगर प्रैक्टिस कर लेते हो तो आपको काफी आइडिया हो जाता है कि किस तरह के पैटर्न से जनरली एनटीए क्वेश्चंस पूछता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है if light is written as GILTH, तो इसके लिए आपको क्या करना है, LIGHT इस तरह से लिख देना है एंड इसको हम कन्वर्ट करते हैं GILTH से। सो इस तरह से अगर आप लोग इन लेटर्स को लिख लेते हो तो आप लोगों को इजी हो जाता है आइडेंटिफाई करना। सो अब देखो आई को हमने एज it is रहने दिया, जी को हमने यहाँ पे ले आया और इस वाले एल को हमने यहाँ पे ले आया, साथ ही एच को हम इस तरफ ले आए हैं एंड टी को हम इस तरफ ले आए हैं। सो इसमें हो रहा है ये वाला पैटर्न फॉलो। नेक्स्ट एक और चीज हमें दी है कि अगर फाइट को इस तरह से लिखा जाता है तो इसको भी हम लिख कर देख लेते हैं FIGHT।
ये आप लोगों को समझाने के लिए स्टूडेंट्स मैं थोड़ा सा स्लो जा रही हूँ। अगर आप लोगों को एक बार कॉन्सेप्ट समझ आ जाता है तो आप लोग बहुत इजीली कम समय में इस तरह के क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हो। सो यहाँ पे भी देखो मिडल टर्म को हमने एज it is रखा, इसको यहाँ ले आए, इसको यहाँ ले आए एंड इन दोनों को भी हमने इस तरह से इनकी पोजीशन चेंज कर दी। तो इस अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो हमारा नेक्स्ट क्या हो सकता है, SIGHT। इसको हम क्या कर सकते हैं, G को यहाँ ले आएंगे, I को एज it is रख लेंगे, then we have S, then we have यहाँ पे आ जाएगा T and H को ले आएंगे हम इस तरफ। सो करेक्ट आंसर क्या बन गया, GISTH। So GISTH यानी कि option number 2 here is the correct answer. So इस तरह के क्वेश्चंस अगर आपको पसंद आ रहे हैं एंड अगर आप चाहते हो कि मैं आगे भी आप लोगों के लिए इसी तरह की वीडियोस लेकर आऊं तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो, या फिर पेपर 1 के कोई सेपरेट सेशंस आप मुझसे चाहते हो तो भी आप मुझे कमेंट कीजिए, मैं डेफिनेटली आप लोगों की रिक्वेस्ट को पूरा करूंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है identify the next number in the series 2, 10, 26 and 50। So इस क्वेश्चन में स्टूडेंट्स मैं आपको डायरेक्टली आंसर बता रही हूँ। इसमें कौन सी ट्रिक हमने यूज की है, कौन सा पैटर्न हमने यूज किया है, ये आप मुझे कमेंट करके बताओगे। तो ये आप सभी स्टूडेंट्स के लिए एक होमवर्क क्वेश्चन है, ये डेफिनेटली आप मुझे बताइएगा, इससे आप लोगों की एक बहुत अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी। अगर आपको इसका आंसर नहीं पता चल रहा, इसका पैटर्न नहीं पता चल रहा तो भी कमेंट कीजिए, मैं वहीं पर आपका रिप्लाई कर दूंगी। इसी के साथ बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, जिसमें कि पूछा गया है consider the following letter series. Letter series given है ACF, EGJ, IKN and MOR। तो इस लेटर सीरीज में स्टूडेंट्स आप लोगों को सबसे पहले एक पैटर्न पता होना चाहिए, ठीक है। सो अब देखो इसमें हम इसको इस तरह से लिख देते हैं ACF, then we have EGJ, then we have IKN, then MOR, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग लिख दोगे। उसके बाद आपको क्या करना है, पहले पहले नंबर का कंपैरिजन करना है। सो ए से अगर हम ई के तरफ जाते हैं तो +4 वैल्यूज आती हैं। ए से ई पे काउंट कीजिए, 4 नंबर्स की एडिशन होती है। ई से आई पे भी +4 होता है एंड I से एम पे भी +4 होता है। तो सेम ही पैटर्न हमें फॉलो करना है ई से आगे की ओर। सो ई से जब हम लोग आगे की ओर एम से आगे की ओर जाएंगे तो यहाँ पे हमारे पास वैल्यू आ जाती है क्यू, ठीक है। सो ऑप्शंस में देखो क्यू से ही आप लोगों को डायरेक्ट आंसर मिल गया जो कि है ऑप्शन नंबर 1। सो आप लोगों को यूजीसी नेट के रीजनिंग के सेक्शन में स्मार्ट वर्क करना है, पूरा सॉल्व करने की जरूरत नहीं है। आप देख सकते हो फर्स्ट लेटर सीरीज में से ही हम लोगों को करेक्ट आंसर बहुत बार मिल जाता है। ओके, Next question is a man walks at a speed of 3 kilometre per hour from location A. So एक पर्सन की लोकेशन है ए, तो उन्होंने ए से 3 किलोमीटर पर आवर की तरफ को ईस्ट की साइड को जो है मूव किया, ठीक है। सो अगर हम लोग इस पॉइंट को ईस्ट डायरेक्शन मानकर चलते हैं तो उन्होंने 3 किलोमीटर्स जो है ट्रेवल किया है, ये ईस्ट की डायरेक्शन है। ओके, उन्होंने सिर्फ यहाँ 3 किलोमीटर तक ही ट्रेवल किया। उसके बाद फॉर 1 our, ठीक है, इसका मतलब क्या हुआ कि 3 किलोमीटर्स के लिए उनको कितना समय लग गया, इसके लिए उन लोगों को 1 आवर का समय लग गया। उसके बाद उन्होंने क्या किया, then उन्होंने टर्न कर दिया लेफ्ट को, तो इस तरफ को जाते जाते उन्होंने लेफ्ट को टर्न कर दिया एंड वो कितना 1.5 किलोमीटर ट्रेवल किया उन्होंने 6 आवर तक के लिए। सो इस तरफ को अगर देखेंगे तो उन्होंने यहाँ पे 6 आवर्स 1.5 किलोमीटर तक का ट्रेवल किया टुवर्ड्स नॉर्थ डायरेक्शन, ठीक है। एंड इस तरह से वो कहाँ पर पहुंच गए, इस तरह से वो पहुंच गए अपनी लोकेशन बी पे। Then the shortest distance from A to B. तो अब देखना है ए से बी पे शॉर्टेस्ट डिस्टेंस क्या है, तो ये वाला शॉर्टेस्ट था, यहाँ पे 3 किलोमीटर ट्रेवल किया, यहाँ पे उन्होंने 1.5 किलोमीटर ट्रेवल किया। सो इसके लिए हम लोगों को क्या करना है, इसके लिए हमें पहले कैलकुलेशन करनी है। सो 1 घंटे तक आप कैलकुलेट करते हो 3 पे, तो आपका रिजल्ट आ जाता है यहाँ पे टोटल 3 किलोमीटर्स। Then 1.5 को हमें 6 के साथ करना है, यानी कि 1.5 किलोमीटर उन्होंने 6 आवर्स में ट्रेवल किया। सो 1.5 को अगर हम 6 से मेजर करते हैं तो वो आ जाता है around 9 kilometres. So shortest distance के लिए हमें फॉर्मूला राइट एंगल ट्राइंगल ये बन गया, तो इसका फॉर्मूला होता है 3 स्क्वायर प्लस 9 स्क्वायर, ये जो वैल्यूज आई हैं बेस स्क्वायर प्लस this वाला स्क्वायर, एंड इसको हम ये कर देंगे, सो आंसर आ जाएगा अप्रोक्सीमेटली 9.48। सो 9.48 किलोमीटर शॉर्टेस्ट पाथ होता है। Next question is consider the following number series 0, 6, 24, 68 and 120। So यहाँ पे सेम हमें लॉजिक को फॉलो करना है। पहले मैं आपको आंसर भी बता देती हूँ। सो इसमें देखो क्या है, 0 में 1 को मल्टीप्लाई कर दो एंड 2 को मल्टीप्लाई कर दो, आंसर आ जाएगा 0। Then we have 1 into 2 into 3 that is equals to 6। Next we have, तो 6 वैल्यू भी आ गई, 0 वैल्यू भी आ गई, 24 वैल्यू के लिए क्या करेंगे, 2 into 3 into 4 that is 24। उसके बाद आ जाएगा 3 into 4 into 5 is equals to 60, 60 value आ गई। उसके बाद हम कर देंगे यहाँ पे 4 into 5 into 6 120। Then we have 5 into 6 into 7 that is equals to 210। So correct answer यहाँ पे है 210। तो ये थोड़े से बेसिक लॉजिक्स होते हैं जो कि प्रैक्टिस आपकी चाहते हैं, तभी आप लोग इनको सॉल्व कर पाओगे। Next is which of the following is data visualization method. So data visualization होता है pie chart and bar chart. Okay, Next question is in the following letter series. So letter series given है जिसमें बोला गया है A B C F, अगला है B C D G, इस तरह से ही आपको हमेशा लिखना है। Then we have C D E and H, then we have D E F and I. Okay, so ये लेटर सीरीज आ गई। अब इसमें देखना है नेक्स्ट टर्म कौन सी होगी। सो इसमें A से B पे जाएंगे +1, B से C पे जाएंगे +1, C से D पे जाएंगे +1, यानी कि एक एक डिजिट हम आगे बढ़ते गए। देखो फिर से यहाँ पे B से C पे गए +1 +1 +1 का पैटर्न ही यहाँ पे फॉलो किया गया है। सो D के बाद नेक्स्ट वैल्यू आ गई E, E के बाद नेक्स्ट वैल्यू आ गई F। सो यहाँ पे E and F के तीन पैटर्न्स गिवन है, ठीक है। सो हमें अगला भी सॉल्व करना पड़ेगा। So E +1 F, F +1 G, तो यहाँ पे इसको हटा देंगे तो F +1 G, तो यहाँ पे आ गया हमारे पास H +1 I, I +1 J, ठीक है। सो करेक्ट आंसर क्या हो गया यहाँ पे, option number 3, that is E F G J. So E F G J यहाँ पे आ गया। अगला क्वेश्चन है identify the next term in the series 0, then we have 8, then we have 24, then we have 48। So इसमें कौन सा पैटर्न फॉलो किया है वो अब मैं आपको बताती हूँ। अगर आपको इसका आंसर आता है तो स्टूडेंट्स आप इस वीडियो को पॉज कीजिए, इसका आंसर सॉल्व करने की कोशिश कीजिए मेरे बताने से पहले, ठीक है। सो 0 से 8 के बीच में कितना डिफरेंस है, 8 का। 8 से 24 के बीच में कितना है, 16 का। 24 से 48 के बीच में कितना है, 32 का डिफरेंस है, है ना। अब तो यहाँ पे कॉमन डिफरेंस कोई भी नहीं आया, लेकिन ये जो डिफरेंस आया है ये सारा डिफरेंस भी क्या है, ये सारा डिफरेंस भी जो है कैलकुलेट होता है 8 से। तो इसमें डिफरेंस आ गया 8 का, इसमें डिफरेंस आ गया 8 का। सो इसी तरह से हमें नेक्स्ट वैल्यू फाइंड आउट करनी है, ठीक है। 8 2 16, 16 2 32, then हमें इसमें नेक्स्ट वैल्यू ऐड करनी है, ठीक है। सो नेक्स्ट वैल्यू अगर हम इसमें 8 ऐड करते हैं तो वो कितना आ जाता है, 40। सो 48 में अगर हम लोग 32, सॉरी यहाँ पे थोड़ी सी मिस्टेक हो गई है, यहाँ पे आएगा 24, ठीक है। सो 24 में अगर 8 ऐड करते हैं तो आ जाएगा 32, तो 48 प्लस 32 आ जाता है 80, ठीक है। सो 80 आ गया यहाँ पे आंसर हमारे पास इस तरह से। Next is consider the following letter series and identify the next number A C E F H J K M O and P R T, right. So इसको हम लोग किस तरह से कैलकुलेट कर सकते हैं, इसमें आप लोग देखो सबसे पहली टर्म है AC, ठीक है। सो यहाँ पे डिफरेंस कितना है, +5 का, +5 एंड +5। नेक्स्ट भी अगर हम देखें तो +5 का ही डिफरेंस है, तो ज्यादा इसमें आगे नहीं बढ़ते हैं। डायरेक्टली P के बाद अगर हम लोग +5 कर लेते हैं, P के बाद +5 कर देंगे तो कितना आ जाएगा, U आ जाएगा। सो U पे हमारा डायरेक्टली आंसर यहाँ पे आ जाता है, that is option number. तो डायरेक्टली बढ़ते हैं क्वेश्चंस की ओर, जिसमें पहला क्वेश्चन मैच the following से रिलेटेड है एंड इसमें एक तरफ लेवल्स ऑफ टीचिंग दिए गए हैं, दूसरी तरफ फोकस ऑफ कंसर्न यानी कि इसका बेसिक डेफिनेशन हम बोल सकते हैं वो दिया गया है। सो सबसे पहले autonomous development level, memory level, understanding level and reflective level. So students, अगर आप लोगों ने मेरे थियोरी लेक्चर सीरीज देखे हैं तो उसमें मैंने इस टॉपिक को लेकर के कीवर्ड्स आपको बताए हैं। अगर हम मेमोरी लेवल की सबसे पहले बात करें, ये स्मॉलेस्ट लेवल होता है एंड जहां पर भी हम फैक्ट्स को रिकॉल करने की बात करते हैं, कभी भी आपको रिकॉल वर्ड नजर आए सो डायरेक्टली आप लोग मेमोरी लेवल को उससे कनेक्ट कर दीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट आ जाता है फिर हमारे पास अंडरस्टैंडिंग लेवल। किसी चीज की समझ कब होती है, जब हम उसके बीच में रिलेशनशिप, उसके फैक्ट्स और उसी चीज को लेकर के एग्जाम्पल्स बनाना शुरू कर देते हैं। इसका मतलब ये है कि हम उससे उस अंडरस्टैंडिंग लेवल पर आ चुके हैं। Then we have reflective level, यानी कि जो कुछ भी हमने इन दोनों लेवल्स में सीखा था उसको रिफ्लेक्ट करने का समय आ चुका है। सो रिफ्लेक्टिव लेवल क्या होता है, problem raising and problem solving, यानी कि अगर हम किसी प्रॉब्लम में फंस चुके हैं तो मेमोरी और अंडरस्टैंडिंग लेवल में हमने जो कुछ भी सीखा उन सब चीजों को रिकॉल करते हुए, उनको बीच में रिलेशनशिप देखते हुए हम प्रॉब्लम से बाहर निकल सकते हैं। Then we have autonomous development level, जो कि डायरेक्टली किसी भी चीज की इफेक्ट और उसकी फीलिंग्स के साथ हमें कनेक्ट करता है। सो अफेक्ट एंड फीलिंग्स की अगर बात हो then we are talking about autonomous development level. So ये कुछ कीवर्ड्स थे जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following set of statements best represent nature and objective of teaching and learning? यानी कि सीखने और शिक्षण और सिखाने या सीखने का जो तरीका होता है उसकी प्रकृति और उद्देश्य से रिलेटेड हमें बताना है कि कौन से स्टेटमेंट्स ट्रू हैं। First is teaching is like selling and learning is like buying. तो ऐसा तो नहीं होता, टीचर है कुछ बेचने के लिए तो नहीं है, यहाँ पे नॉलेज हम शेयर करते हैं ना कि बेचते हैं, ठीक है। सो ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। Teaching is a social act while learning is a personal act. So बिल्कुल ये स्टेटमेंट करेक्ट है, क्योंकि अब मैं आपको पढ़ा रही हूँ तो ये क्या है, ये एक सामाजिक कार्य है। अब आप लोग पढ़ रहे हो, आप सीखना चाहते हो या नहीं सीखना चाहते हो, ये आपका व्यक्तिगत डिसीजन हो सकता है। Teaching implies learning whereas learning does not implies teaching. So ये स्टेटमेंट भी बिल्कुल करेक्ट है कि टीचिंग से मैं आपको पढ़ा रही हूँ तो आप इस वीडियो के बाद कुछ ना कुछ स्टूडेंट्स जरूर सीख कर जाओगे, लेकिन लर्निंग का मतलब यानी कि कुछ सीखने का मतलब जरूरी नहीं है कि वो टीचिंग से ही हो, हम कुछ भी कहीं से भी सीख सकते हैं।
Next is teaching is a kind of delivery of knowledge while learning is like receiving it. So ये स्टेटमेंट भी कहीं ना कहीं सही है कि टीचिंग में हम क्या करते हैं, अपने नॉलेज को डिलीवर करते हैं, बट यहाँ पे डिलीवर की जगह अगर शेयर वर्ड यूज होता तो ये स्टेटमेंट करेक्ट हो सकती थी। Next is teaching is an interaction and is triadic in nature, whereas learning is an active engagement in subject domain. So ये स्टेटमेंट भी बिल्कुल करेक्ट है। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास ऑप्शन नंबर 2। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं, जिसमें कि अगेन ये मैच the following से रिलेटेड क्वेश्चन है, जिसमें कुछ ऑनलाइन पोर्टल्स एक तरफ दिए गए हैं एंड दूसरी तरफ उनके बेसिक फीचर्स की बात की गई है। तो सबसे पहले we have Swayam Prabha, then Gyan, that is Global Institute of Academic Network, then we have Gyanvani, Gyan Darshan and Gyan Dhara. वहीं दूसरी तरफ उनकी डेफिनेशंस दी गई हैं, ठीक है। सो इसको इस तरह से यहाँ पे कवर करते हैं। सो आप लोगों को अगर पता नहीं होगा तो मैं बता दूं कि स्वयं प्रभा क्या है? स्वयं प्रभा एक फ्री DTH channel हमें प्रोवाइड कराता है, एजुकेशनल चैनल्स ये हमें प्रोवाइड कराता है, ठीक है। तो स्वयं प्रभा को हम डायरेक्टली इससे मैच कर देते हैं, ठीक है। सो इसको आप लोगों को इस तरह से याद रख लेना है, राइट। तो स्वयं प्रभा को हमने इससे मैच कर दिया। ज्ञान वाणी, वाणी का मतलब क्या होता है कि हम उस चीज को सिर्फ सुन सकते हैं। वाणी तो किसको सुन सकते हैं हम? FM को सुन सकते हैं। सो सी को हमने डायरेक्टली मैच कर दिया फर्स्ट के साथ, ठीक है, सी को हमने फर्स्ट के साथ मैच कर दिया। Then we have ज्ञान दर्शन, दर्शन मतलब किसी चीज को देख सकते हैं, ठीक है। सो ज्ञान दर्शन डायरेक्टली किससे कनेक्ट होगा? एजुकेशनल टीवी चैनल के साथ कनेक्ट हो जाएगा। सो ये हम इसके साथ मैच कर चुके हैं। Okay, then we have Gyan Dhara. Gyan Dhara भी एक बहुत इंपॉर्टेंट है। ज्ञान धारा क्या है? ऑडियो काउंसलिंग सर्विसेज है जो कि इंटरनेट के थ्रू हमें मिलती है। सो ये इसको हम मैच करेंगे। Then we have Gyan. So Gyan क्या है? Global Institute of Academic Network. ये क्या है? टैलेंट पूल है जिसमें कि साइंटिस्ट और एंटरप्रेन्योर्स वर्क करते हैं, उनकी एंगेजमेंट रहती है with Indian higher educational institutions. तो इस तरह से कुछ कीवर्ड्स की मदद से आप इन रिपीटेड क्वेश्चंस को याद रख सकते हो। अगला क्वेश्चन है ऑल टीचिंग इंप्लाइज लर्निंग। ये स्टेटमेंट्स देखो स्टूडेंट्स, इस क्वेश्चन में हमने पढ़ी। यही होता है कि स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस अगर आप PYQs करते हो तो आपको पता लगता है कि वही क्वेश्चंस NTA repeat करता है। So all teaching implies learning, कि हर एक तरह की टीचिंग से लर्निंग जरूर होती है। Learning to be useful must be delivered from teaching, यानी कि अगर हमने जो सीखने के लिए जो उपयोगी चीजें होती है उसको उपयोगफुल बनाना है तो उसके लिए वो चीजें टीचिंग की मदद से ही पूरी हो सकती हैं। सो यहाँ पे हमने प्रीवियस क्वेश्चन में भी डिस्कस किया था कि सीखने के लिए टीचिंग की जरूरत नहीं होती है। किसी स्टूडेंट को कुछ सीखने के लिए हर बार किसी टीचर की जरूरत नहीं होती, वो कुछ चीजें अपने आप भी सीखते हैं, कुछ चीजें सेल्फ स्टडी से भी सीखते हैं। ओके, सो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क क्वेश्चन है, जिसका आंसर आप मुझे हमेशा की तरह कमेंट करके बताओगे एंड मैं वही आपको बताऊंगी कि वो करेक्ट है या इनकरेक्ट है। सो अगर आंसर नहीं आता होगा तो भी मुझे कमेंट कीजिएगा, मैं वहीं पे आपको इसका आंसर बता दूंगी। तो which one of the following is an key behaviour in effective teaching. So अगर हमें अपनी टीचिंग को प्रभावी बनाना है तो महत्वपूर्ण व्यवहार कौन सा होना चाहिए? ठीक है, 4 ऑप्शंस हैं, हिंदी इंग्लिश में पढ़िए एंड आंसर मुझे जरूर कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे दो चीजें दी गई हैं, एक तरफ लर्नर्स के कैरेक्टरिस्टिक्स है जो कि टीचिंग लर्निंग सिस्टम को फैसिलिटेट करते हैं एंड उसको इफेक्टिव बनाते हैं। तो कौन कौन से वो पॉइंट्स है? प्रायर एक्सपीरियंस ऑफ लर्नर, यानी कि किसी शिष्य, किसी छात्र को पहले से उस चीज में कितना नॉलेज है, कितना एक्सपीरियंस है, कितना अनुभव है। लर्नर का फैमिली लिंकेज, यानी कि अगर टीचर और लर्नर के बीच में कोई फैमिली रिलेशनशिप है तो ये स्टेटमेंट गलत है। एप्टीट्यूड ऑफ the learner, यानी कि वो कितना योग्यता रखता है। लर्नर स्टेज ऑफ डेवलपमेंट, यानी कि जो शिष्य है, शिक्षार्थी है, वो कौन से लेवल पर है। ऐसा तो नहीं है कि कहीं नर्सरी केजी के बच्चे को हम लोग एनटीए के लेवल का पढ़ा रहे हैं। Learners food habit and hobbies, तो लर्नर का जो खाता है, जो उनकी हॉबीज हैं, उनसे टीचिंग लर्निंग को फैसिलिटेट नहीं किया जाता। लर्नर्स रिलीजियस एफिलिएशन, यानी कि उनके धार्मिक संबंध क्या हैं, that is also not important. So correct answer क्या है? A, C and D only. Next question is in the context of classroom teaching. Classroom teaching में जब हम पढ़ाते हैं, क्लासरूम में जब टीचिंग होती है, the foundation on which a warm and nurturing relation with learner can be built is called. So उस समय पे एज अ टीचर आप अपने स्टूडेंट्स के साथ एक अच्छा संबंध कैसे बनाते हो एज अ टीचर, तो क्या चीज इंपॉर्टेंट है? तो वो टीचर का अफेक्ट इंपॉर्टेंट है, टीचर का प्रभाव इंपॉर्टेंट है। ऐसा नहीं है कि आप लोग टीचर बन जाओ एंड स्टूडेंट्स को आप लोग बातों में लगा कर रखो, हंसी मजाक करते रहो एंड पढ़ाओ ही नहीं। वो कुछ समय के लिए स्टूडेंट्स को पसंद आएगा, लेकिन जब स्टूडेंट्स का रिजल्ट अच्छा नहीं आएगा तो वो आपको पसंद करना बंद कर देंगे। तो आपका इफेक्ट ऐसा होना चाहिए, आपका प्रभाव ऐसा होना चाहिए कि आप स्टूडेंट्स के साथ अच्छे से रह भी रहे हो। Entertainment is also very important in classroom, but वहीं पे एंटरटेनमेंट के साथ साथ आपको एक कॉन्सेप्ट क्लैरिटी भी हो जानी चाहिए। Okay, next is on the basis of summative test, a teacher is interpreting his or her students performance in terms of their wellness lifestyle evident in behavior. So इसको क्या बोला जाता है? इसको क्राइटेरियन रेफरेंस टेस्टिंग के अंदर काउंट किया जाता है। इसमें क्या होता है, देखो स्टूडेंट्स की परफॉर्मेंस को क्या किया जाता है, कैलकुलेट किया जाता है, जज किया जाता है। सो ये 4 टाइप्स है, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें एक और आता है सममेटिव इवैल्यूएशन, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो।
क्राइटेरियन रेफरेंस में यानी कि एक मानदंड सेट कर दिया जाता है। अगर मानदंड ये है कि 60% से ज्यादा वाले बच्चों को पास किया जाएगा, उससे कम वाले बच्चे सभी फेल हो जाएंगे, तो एक मानदंड है, उसके अकॉर्डिंग हम स्टूडेंट्स का क्या करते हैं, उनको इवैल्यूएट करते हैं, उनको टेस्ट करते हैं। Next question is which among the following is a cognitive characteristic of a learner? Cognitive here means mental ability. किसी भी छात्र की संज्ञानात्मक या फिर उसके मेंटल लेवल को अगर हमें देखना है तो कौन से कैरेक्टरिस्टिक इंपॉर्टेंट है, तो level of visual literacy is important, यानी कि दृश्य साक्षरता का स्तर। अगला क्वेश्चन है empathy in is essential for effective communication between communicator and the communicatee. Next is empathy like links the teacher and students. तो एम्पैथी क्या होता है? सहानुभूति। क्या सहानुभूति टीचर और स्टूडेंट को लिंक करती है? बिल्कुल करती है। ऐसा नहीं कि हर एक स्टूडेंट को हम सहानुभूति की नजर से ही देखें, बट कहीं ना कहीं वो चीजें इंपॉर्टेंट होती हैं। अगला क्वेश्चन है from the list of learning outcomes indicated below identify those which are said to be high level outcomes. तो ऑप्शंस यहाँ पे दिए गए हैं जिसमें पहला है learning of facts and rules showing the ability to analyse and synthesise. पहले डायरेक्टली आंसर पे जाते हैं। तो देखो, अगर हम लोग फैक्ट, किसी चीज के फैक्ट और नियम समझ लेते हैं तो वो हाई लेवल आउटकम हमें देता है, यानी कि उच्च स्तरीय परिणाम एक स्टूडेंट को देता है। अगर एक स्टूडेंट का हमें पता है, जैसे अगर आप लोगों ने, मैं बता दूं कि अगर आप लोगों ने हमारे थियोरी लेक्चर्स देखे हैं तो ये क्वेश्चंस आप लोग देखोगे कि सेम डेफिनेशंस नहीं है, लेकिन वहां से आपके कॉन्सेप्ट्स अगर क्लियर होंगे तो आप लोग इजीली एनालाइज कर सकते हो। Okay, and third we have awareness, responding and valuing. So ये सब चीजें इंपॉर्टेंट होती हैं कि कैसे हम लर्निंग आउटकम्स को यानी कि सीखने के परिणामों को एक अच्छा लेवल तक पहुंचा सकते हैं। सो ये थे आज के मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चंस जो कि हर साल लगभग हर एक शिफ्ट में पूछे जाते हैं। तो I hope students आपको ये वीडियो पसंद आई है, इसको शेयर जरूर कीजिएगा एंड स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स पर कॉन्टैक्ट करके आप किसी भी कोर्स की इंफॉर्मेशन ले सकते हो। So thank you so much and I wish you all the very best.